Poco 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 ही Poco. बहुत दिन से वेट कर रहे हैं कि Poco के एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन आ जाए और वो घड़ी आ चुका है। Poco का एक नया स्मार्टफोन आ रहा है और वो है Poco X3 Pro, जो ग्लोबली लॉन्च हो रहा है 22 मार्च को और 30 मार्च को, 30 मार्च को लॉन्च हो रहा है इंडिया में। पर भाई उससे पहले इसका स्पेक्स जानना बहुत जरूरी है और लीक स्टार के हिसाब से और with the help of all leak star कुछ इसका इंफॉर्मेशन हाथ में लगा है। आज इस वीडियो में Poco X3 Pro का स्पेक्स एंड फीचर्स प्लस इसका प्राइस क्या हो सकता है, सब कुछ इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। मेरा नाम है सुमन, चलो शुरू करा जाए। दोस्तों Poco X3 Pro, अब ये smartphone as like as Poco F1 के जैसा ही होगा। जैसे Poco F1 आपको एक रीब्रांड नहीं, रिफ्रेश मॉडल के साथ मिला था और उसका परफॉर्मेंस, फीचर्स, स्पेक्स जो था वो काफी अच्छा था, इसलिए Poco hit हो गया। उसके बाद एक के बाद एक स्मार्टफोन आया, पर हर एक स्मार्टफोन में हम रीब्रांड देख रहे थे, रीब्रांडिंग। पर इस बार ऐसा नहीं हो रहा है, ये एकदम एक यूनिक स्मार्टफोन हो रहा है। पर ये आप मत सोचिएगा कि भाई इसका डिजाइन भी अलग होगा, नहीं, वो ऐसा नहीं होगा। तो Poco X3 Pro ये कहा जा रहा है फ्लैगशिप किलर स्मार्टफोन, और जिस प्राइस में आएगा आपको Poco F1 का याद जरूर दिलाएगा। तो Poco X3 Pro में पहले मैं अगर बात करूं इसका जो परफॉर्मेंस, तो ये इसका हाईलाइटिंग फीचर्स हैं। इसमें आपको Qualcomm Snapdragon का 860 प्रोसेसर मिलेगा। भाई कम नैनोमीटर में बेस्ड है, काफी अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा, लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी मिलेगा, और उससे भी बढ़िया कि भाई जो 8 सीरीज वो परफॉर्मेंस में तो काफी गजब है, गेमिंग में हाई, अ, जो टास्क अप करते हो उसमें, और आईएसपी भी काफी अच्छा रहता है, यानी इमेज प्रोसेसिंग। तो ये प्रोसेसर आपको इसमें मिलेगा जो 855 प्लस से थोड़ा सा ज्यादा है और ये एक 4G processor है। बात अब आता है इसके डिजाइन पे, तो डिजाइन जितना लीक होके आया है वो as like as Poco X3, आपको राउंड शेप में कैमरा, Poco का बड़ा ब्रांडिंग और पॉलीकार्बोनेट फ्रेम के साथ जो प्लास्टिक वो आपको मिलेगा पीछे में। खैर इस बार शायद मैट फिनिश में आपको मिल जाए एक जो डिजाइन, और इस पे white colour, grey colour, blue colour आपको मिल जाएगा, पर राउंड शेप में कैमरा। इसमें साइड में आपको fingerprint scanner, USB type C, 3.5 mm jack, हर एक चीज मिलेगा, और ये वाटर रिपेलेंट कोटिंग के साथ भी आ रहा है। अब इसका डिस्प्ले 6.67 इंचेस का एक डिस्प्ले मिलेगा विथ सेंटर में पंच होल और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, साथ में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन, HDR10 भी है और वाइडवाइन L1 का सपोर्ट भी दिया गया है।
पर बेजल्स कम है। अब क्वेश्चन यहां पे कि भाई जो हम उम्मीद कर रहे हैं कि भाई Poco के स्मार्टफोन में भी अब सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाए, वो तो नहीं हो रहा है एटलीस्ट इस फोन के साथ। पर 120 हर्ट्ज आपको गेमिंग में काफी अच्छा सहायता करेगा, आपको परफॉर्मेंस में अच्छा सहायता करेगा और आप जब स्क्रॉलिंग करते हो ज्यादा उसमें भी आपको सहायता करेगा। अब इस स्मार्टफोन में आपको डुअल स्पीकर देखने को मिल जाएगा हाई रेस ऑडियो के साथ, साथ में यहां पे हाइब्रिड सिम स्लॉट भी दिया गया है। और इस फोन में आपको दो वेरिएंट मिलेगा, छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी और आठ जीबी दो सौ छप्पन जीबी। अब इस स्मार्टफोन में आपको अगर कैमरा की बात करूं तो यहां पे भाई डाउट है, यानी यहां पे कोई कह रहा है कि भाई 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा होगा, कोई कह रहा है 64 मेगापिक्सल का कैमरा होगा। तो मान के चलिए इन दोनों में एक ही होगा, पर मेरा जितना ज्ञान है 64 अगर देता है तो अच्छा, पर यहां पे सेंसर जो भी हो, यानी मेगापिक्सल यहां पे काउंट मत कीजिएगा। भाई आईफोन में 12 मेगापिक्सल मिलता है पर उसका इमेज प्रोसेसिंग कितना अच्छा होता है। अगर इस पे सेंसर 48 मेगापिक्सल में अच्छा सेंसर यूज किया जाए और इसका आईएसपी यानी इमेज प्रोसेसिंग अच्छा हो तो भाई 48 भी 64 को टक्कर दे सकता है। क्या आप इससे सहमत हो? तो एक लाइक, एक कमेंट्स और सब्सक्राइब जरूर करना, नोटिफिकेशन बेल को पुश करके ऑल करना और आगे जाने में बल्ले बल्ले सहायता करना। तो अब आता है सामने की कैमरा, और उससे पहले आपको यह भी कह दें एक अल्ट्रा वाइड होने वाला है, एक मैक्रो, एक डेप्थ और 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा वो पंच होल में मिलेगा आपको। यहां पे नाइट मोड मिलेगा, डुअल मोड मिलेगा यानी क्लोन मोड मिलेगा, आपको 4K video recording का ऑप्शन मिलेगा, दैट्स इट. और भी काफी सारे फीचर्स आपको मिल जाएगा, ब्लॉग मोड तो है ही। 5020 mAh या 5200 mAh या तो 6000 mAh। अब कोई कह रहा है 5200, कोई कह रहा है 6000। मुझे जितना लग रहा है 6000 mAh का बैटरी आपको इसमें प्रोवाइड किया जाएगा Poco के तरफ से। और साथ में यहां पे आपको जो मिलेगा वो 33 वाट का फास्ट चार्जर जो बॉक्स में ही आपको मिल जाएगा। साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर और इसमें एंड्रॉइड 11 के साथ Poco लॉन्चर और इसमें MIUI 12 आपको देखने को मिल जाएगा। That's it. अब इसका प्राइस क्या होने वाला है, देखिए इसका जो बेस वेरिएंट छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी ये कहा जा रहा है कि तेईस हजार, और ये बाहर के कंट्री के हिसाब से कहा जा रहा है, पर मुझे जितना लगता है भाई बाहर कंट्री में जो प्राइस होता है यूरोपियन कंट्री में उससे कम मिलता है इंडिया में। तो अगर ये इक्कीस हजार में लॉन्च हो जाए तो मैं कहूंगा एक one of the best smartphone होगा एज ए फ्लैगशिप किलर, जो गेमर्स के लिए एक वरदान होगा। पर अगर इसका प्राइस तेईस हजार से ऊपर जाता है तो मैं कहूंगा बहुत सारे डिसएडवांटेज इस जो स्मार्टफोन है Poco X3 Pro इसमें है। तो अगर इक्कीस हजार होता है तो one of the best price होगा। आपका क्या ख्याल है? तो देखते हैं Poco X3 Pro 30 March को इंडिया में जब लॉन्च होगा कितने प्राइस में Poco इसको लॉन्च करता है, और उम्मीद करता हूं रीजनेबल प्राइस में Poco X3 Pro launch होगा और फिर से हिला के रख देगा हर एक ब्रांड को, जैसे Poco F1 में हुआ था। पर प्रोसेसर भाई तगड़ा दिया गया है इस बार, बट माइंड it, ये 4G smartphone होगा। आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया है। आगे जाके और भी आपको एक्साइटिंग ऑनेस्ट वीडियोस मिलता रहेगा। चलिए धन्यवाद।